लो आ गई परवल की एकदम नई रेसिपी, जिसके आगे नॉनवेज पनीर खाना भूल ही जाएंगे जब आप मेरे तरीके से parwal ki sabji बनाएंगे। तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं parwalki sabji, जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों को ये वीडियो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स ये हम बहुत ही हेल्दी तरीके से parwalki sabji बना रहे हैं। तो फ्रेंड्स देर ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं अपनी यूनिक सी रेसिपी बनाना। तो हमने 250 ग्राम परवल ले लिए हैं और इनको अच्छी तरीके से वॉश कर लिया था और इन्हें छील लेंगे। तो देखिए एक परवल छिल चुका है और इसी तरीके से सारे परवल छील लेने हैं। तो देखिए सारे परवल छिल चुके हैं। अब इसमें हम लगाएंगे चीरा। तो एक चाकू लीज-, ले लीजिए और इसके, इसमें बीच से चीरा लगा लीजिए, चार चीरा लगाने हैं। तो देखिए एक परवल में हमने चीरा लगा लिया है और इसी तरीके से सारे परवल में चीरा लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और न्यू फ्रेंड्स जो हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे कि आपको नई-नई वीडियो देखने को मिले। तो फ्रेंड्स देखिए हमने चीरा लगा लिया है और सारे परवल में चीरा लग चुका है। चलते हैं गैस की ओर। तेल भी गर्म हो चुका है, इसमें सारे परवल डाल देंगे। हमने सरसों का तेल लिया है, आप जो खाना पसंद करते हो वो ले लीजिएगा। और इसको हमें हल्का सा भून लेना है परवल को। तो देखिए परवल भी हमारे भून चुके हैं, इसे हमें प्लेट में निकाल लेना है। तो देखिए प्लेट हमने ले ली है और इसमें सारे परवल हम निकाल लेंगे, क्योंकि हमारे परवल अच्छी तरीके से भुन चुके हैं और इन्हें हमने प्लेट में निकाल लिया है। सेम कढ़ाई में हम दो लंबे साइज़ में आलू डालेंगे और इसको भी भून लेंगे। अगर आपको आलू नहीं पसंद है तो स्किप भी कर सकते हैं। तो आलू भी हमारी अच्छी तरीके से भुन चुके हैं और इनको भी हमें प्लेट में निकाल लेना है। तो देखिए दोनों चीज़ें हमने प्लेट में निकाल ली हैं और सेम कढ़ाई में और सेम कढ़ाई में हम छः से सात हम लहसुन की कलियां डालेंगे और डालेंगे दो प्याज कटे हुए और तीन से चार सूखी मिर्च डाल देंगे और इसमें डालेंगे एक टमाटर कटा हुआ और इसको मिक्स कर देंगे, क्योंकि हमें इसे ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ एक मिनट के लिए सॉफ्ट होने तक ढककर पका लेना है।
तो देखिए एक मिनट हो चुका है, टमाटर प्याज हमारे अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं और इन्हें हमें निकाल लेना है एक कटोरी में, क्योंकि अब हम इस इसको बनाएंगे एक फाइन सा पेस्ट। तो ठंडा करके ही बनाइएगा, नहीं तो आपकी मिक्सी ख़राब हो जाएगी। तो इसे हम ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद एक मिक्सी जार लेंगे और उसमें सारा टमाटर और प्याज डाल देंगे और एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो देखिए पेस्ट हमने तैयार कर लिया है। अब चलते हैं गैस की ओर। तेल भी हमारा गर्म हो चुका है और जो पेस्ट तैयार करके रखा था वो डाल देंगे और चलाते हुए इसे पका लेंगे। तो देखिए पेस्ट भी हमारा अच्छी तरीके से हमने भून लिया है। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे और इसे मिक्स कर देंगे चलाते हुए। और इसमें हमें थोड़ा सा पानी डाल देना है जिससे कि मसाले हमारे अच्छी तरीके से पक सकें। तो पानी डालकर इसे मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये रेसिपी बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाली है। तो देखिए मसाले भी हमारे अच्छी तरीके से पक रहे, पक चुके हैं। तो देखिए कितनी अच्छी खुशबू भी आने लगी है। अब इसी समय हम सब्जी जो फ्राई करके रखे हैं वो भी डाल देंगे और इसको चला देंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए मिक्स कर दी है हमने और इसमें डालेंगे ग्रेवी के लिए पानी। पानी आपको जितनी ग्रेवी अच्छी लगे उसी तरह से आप पानी डाल लीजिएगा। तो देखिए हमने पानी डाल दिया है और इसे ढक कर हमें 10 मिनट तक पका लेना है। तो देखिए 10 मिनट हो चुके हैं और सब्जी हमारी बनकर तैयार है, एकदम स्वादिष्ट लाजवाब, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो देखिए इसी समय हम इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी, इससे सब्जी का स्वाद और बढ़ जाएगा। तो देखिए कितनी टेस्टी बनी है, कलर भी बहुत अच्छा आया है। अब इसमें हम डाल देंगे हरा धनिया और मिक्स कर देंगे। तो चलिए इसको प्लेट में सर्व कर लेते हैं। तो देखिए कितनी स्वादिष्ट बनी है। फ्रेंड्स इसको ज़रूर ट्राई करिएगा क्योंकि ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी है। फ्रेंड्स आप इसको ट्राई करिए, खाइए, ये रोटी के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। तो फ्रेंड्स कैसी लगी रेसिपी कमेंट करके बताइएगा आप हमको ज़रूर। और न्यू फ्रेंड्स जो हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे कि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। और जो दोस्त हमारे वीडियो हमेशा हमारे देखते हैं उन दोस्तों को हमारा बहुत बहुत धन्यवाद।
और हमारा वीडियो लाइक करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आप हमारे वीडियो में हमेशा आते हैं। तो सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के नमस्ते।